हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करूँगा आप सब अच्छे होंगे। इस वीडियो में रिव्यू करेंगे clop g cream के बारे में। ये क्रीम को बहुत लोग as a fairness cream use करते हैं अपना चेहरा को गोरा करने के लिए। कितना सही है यूज़ करना ये बताऊंगा। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा क्योंकि इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको आगे भी मिलते रहेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, clop g cream को जाइडस कैडिला नाम का कंपनी बनाती है, जो कि बहुत अच्छा कंपनी है। और ये क्रीम का ज़्यादा दाम भी नहीं है। इंडिया में आपको हार्डली तीस रुपया में मिल जाता है। पच्चीस ग्राम का ट्यूब में ये पैक आता है। अब मैं बात करता हूँ इसको यूज़ किन को करना चाहिए। तो देखिए, गोरा होने के लिए ये क्रीम को as a fairnesscream आप यूज़ नहीं कर सकते, क्योंकि ये एक स्टेरॉयड क्रीम है। ये क्रीम में जो इंग्रेडिएंट्स मिला हुआ है वो अगर आप देखेंगे, इसमें क्लोबेटासोल है जो कि एक स्टेरॉयड केमिकल है। इसके अलावा इसमें जेंटामाइसिन मिला हुआ है। जेंटामाइसिन एक एंटीबायोटिक है। अब इसको यूज़ करना कब चाहिए? जब आपके चेहरे पे कोई दाग धब्बा हो, सूजन हो, खुजली वगैरह हो, एक्जिमा हो, दाद हो, या फिर सोराइसिस, या फिर कोई भी स्किन एलर्जी हो, या फिर आपके स्किन में कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन हुआ है, तो उसको ठीक करने के लिए डॉक्टर्स ये क्रीम को आपको रिकमेंड करते हैं। इसमें कोई शक नहीं है, अगर आप ये क्रीम को as a fairnesscream use करोगे, अपने चेहरे पे लगाओगे, तो रिजल्ट में आपका चेहरा जो है गोरा हो जाएगा। कुछ दिन के बाद आपको रिजल्ट दिखेगा कि आप गोरे हो रहे हो। लेकिन जैसे जैसे आप यूज़ करते जाएंगे, बाद में आपका स्किन को ख़राब कर देगा। बाद में आपका स्किन पहले से बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाएगा। आपका स्किन में बाल भी आ सकते हैं, पूरा स्किन ड्राई हो सकता है, काला हो जाएगा, दाग धब्बा, पिंपल्स वगैरह, ये सब का प्रॉब्लम आता है। कोई भी स्टेरॉयड क्रीम को as a fairnesscream use नहीं करना चाहिए। इसके अलावा अगर आप में से किसी को भी, अ, कोई सीवियर डिजीज़ है तो भी आप यूज़ मत करिए ये क्रीम को। और जिनको भी यूज़ करना है पहले डॉक्टर से एडवाइस लें, उसके बाद ही यूज़ करें। वैसे ये क्रीम आप नज़दीकी कोई भी मेडिकल स्टोर से परचेज कर सकते हैं, ये हर जगह अवेलेबल है। ये क्रीम को बच्चे या फिर प्रेग्नेंट वीमन या जो बच्चों को दूध पिलाती औरत है उनको यूज़ नहीं करना चाहिए। यूज़ करने से पहले डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए। दोस्तों, जैसा कि मैंने बताया कि अगर आपके स्किन पे कोई प्रॉब्लम है, दाग धब्बा है या फिर बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, डर्मेटाइटिस या सोराइसिस जैसी प्रॉब्लम है, तो उसको ठीक करने के लिए ये क्रीम को आप यूज़ कर सकते हो। ये क्रीम को डॉक्टर्स दो बार दिन में लगाने के लिए आपको सजेस्ट करते हैं। डिपेंड करता है आपके स्किन में किस टाइप का प्रॉब्लम है। तो जब भी आप यूज़ करना चाहें मेक श्योर आप डॉक्टर से कंसल्ट करें, उसके बाद ही यूज़ करें। तो इस वीडियो में इतना ही। आई होप ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रही होगी। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा क्योंकि इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको आगे भी मिलते रहेंगे। मिलता हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में। ख्याल रखिए अपना। Thank you so much for watching.